नमस्कार दोस्तों, मैं आपके साथ विजय सर। दोस्तों बात करेंगे हिंदी व्याकरण के महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे दोस्तों। आज के यहाँ पर बात करेंगे तीस महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे दोस्तों। यहाँ पर आपके समास से संबंधित तीस महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे और इस वीडियो पे एक से लेके दो नंबर का आपका पक्का हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि आपको पता है हिंदी व्याकरण में दस से बारह नंबर आपके पूछे जाते हैं और दस से बारह नंबर में एक से दो नंबर आपके समास के रहते हैं। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो अंत तक जरूर देखिएगा। और इसकी पिछली क्लासेज अगर आप लोगों को देखना है, यहाँ पे बेल आइकन पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न स्क्रीन पर क्या दिया है, यथोचित। अब यथोचित शब्द दे दिया गया है, इसमें कौन सा समास आएगा? कर्मधारय समास होगा, बहुव्रीहि समास होगा, तत्पुरुष समास होगा, या आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा। तो बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। अब इस पर आप लोगों को बताना है कौन सा समास हो जाएगा। अगर आप लोगों को पता हो तो कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताएं कि इस पर कौन सा समास हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? Right answer option number D हो जाएगा। कैसे होगा? यथोचित मतलब क्या हो जाएगा? अव्ययीभाव समास हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों। अगला प्रश्न स्क्रीन पर दिया गया है नरभक्षी। ठीक है, नरभक्षी किसे कहते हैं भैया? बहुव्रीहि समास होगा, तत्पुरुष समास होगा, कर्मधारय समास होगा, द्विगु समास होगा। जो नरभक्षी आपका शब्द है दोस्तों, यह वाक्य जो है आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों। तीसरा प्रश्न है और प्रश्न यह कह रहा है कि प्रतिदिन शब्द में समास है। अगर शब्द कैसा आपका दिया है, प्रतिदिन दिया हुआ है, प्रतिदिन मतलब दिनम दिनम बोल सकते हैं, तो क्या आता है जब दोनों पद आपके प्रधान हो, ठीक है, प्रतिदिन, यहाँ पर दोनों पद प्रधान आपके नहीं दिया है, ठीक है, दिन प्रतिदिन दिया होता, ऐसे दिया होता तो ठीक है, लेकिन प्रतिदिन दिया है तो ये भी आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा। दोस्तों अगला प्रश्न चलते हैं। अगर आपको समास ट्रिक का वीडियो देखना है तो यहाँ पर मैंने बेल आइकन पे आपको दे दूंगा, तो समास ट्रिक का आप लोग वीडियो भी देख सकते हैं कि समास हम कैसे पहचानें, उसका भी वीडियो पार्टिकुलर आपका बन चुका है, आप लोग देख सकते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सप्तर्षि, सप्तर्षि कौन सा हो जाएगा? सभी लोग जानते हैं, सप्तर्षि मतलब सात ऋषियों का समूह आपका जो होता है वह सप्तर्षि कहलाता है। कितना? सात ऋषियों का समूह आपका सप्तर्षि कहलाता है। यानी कि यहाँ पर क्या हो गया, संख्यावाचक आ गया। तो संख्यावाचक में क्या होता है, द्विगु होता है। जहां पर आपके दोनों पद प्रधान होते हैं, चाहे जहां पर आपका, ठीक है, माता पिता लिखा हुआ है तो वहां पर आपका द्वंद्व समास होता है। लेकिन जहां पर संख्यावाचक की बात आ जाए वहां पर आपका द्विगु समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, गंगा यमुना। गंगा और यमुना दो शब्द दिए गए हैं, तो पहला पद प्रधान भी है, दूसरा पद भी प्रधान है, तो कौन सा समास हो जाएगा दोस्तों? ये आपका द्वंद्व समास हो जाएगा। अगर आप लोगों को पता हो तो वीडियो पॉज कर प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट के माध्यम से जरूर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है त्रिनेत्र। अब त्रिनेत्र में कौन सा यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा?
सभी लोग कमेंट के माध्यम से बताएं। त्रिनेत्र, बहुत सारे यहाँ पे क्या है, द्विगु समास लगा रहे हैं, लेकिन द्विगु नहीं होगा दोस्तों। यहाँ पर आपका क्या होगा? त्रिनेत्र में बहुव्रीहि समास होगा। अगला प्रश्न है अष्टाध्यायी, यानी कि आठ अध्यायों का समूह। कितना है? आठ अध्यायों का समूह आपका अष्टाध्यायी कहलाता है, यानी कि यहाँ पे आपका संख्यावाचक आ गया शब्द, तो आपका द्विगु समास हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, निम्न में से असत्य कथन छांटिए। अब असत्य कथन इसमें कैसे छांटेंगे? जैसे देखिए यहाँ पर जीवन मरण में द्वंद्व समास है, जीवन और मरण, यहाँ पर क्या है, दोनों पद प्रधान है, तो आपका द्वंद्व समास हो जाएगा, बिल्कुल सही बात सही है। जेब कट में तत्पुरुष समास है, जेब कट बिल्कुल सही बात है, तत्पुरुष समास होगा इस पर। बी ऑप्शन क्या है, चंद्रमौलि में बहु बहुव्रीहि समास होगा, कहिए चंद्रमा के समान, ठीक है, ये आपका बहुव्रीहि समास हो जाएगा। ए ऑप्शन जो दिया पंचानन में द्विगु समास होगा, पंचानन में। अब ये देखिए पांच आनन का समूह ये बोल देते हैं कि बोलेंगे संख्यावाचक है, बहुत से बच्चे परेशान हो जाते हैं, तो यहाँ पर द्विगु समास चले आते हैं लगाकर, लेकिन आपका ये गलत है। पंचानन यानी पांच आनन का मुख किसे बोलते हैं, जिसके पांच मुख हों उसे क्या बोल देंगे, पांच मुख किसके होते हैं, कौन से भगवान के होते हैं, तो वहां पर वो होगा, यानी कि कौन सा होगा, बहुव्रीहि समास होना चाहिए। यहाँ पर कौन सा समास होगा भैया, बहुव्रीहि समास होगा यहाँ पर, ठीक है। तो पहला ऑप्शन जो है आपका असत्य दिया हुआ है। अगला प्रश्न आइए चलते हैं। प्रश्न यह है दोस्तों, फलाहार, फलाहार कौन सा यहाँ पे समास हो जाएगा इसमें, हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। अव्ययी भाव होगा, यहाँ पर अव्ययी भाव भी नहीं होगा, कर्मधारय, कर्मधारय भी नहीं है, द्विगु यहाँ पे संख्यावाचक तो है नहीं, तो ये भी नहीं होगा, तो होगा कि आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। अगला प्रश्न आइए चलते हैं दोस्तों, सन सद सत क्या दिया है, सन सत सदस्य दिया हुआ है, ठीक है, सन सत सदस्य दिया हुआ है, इसमें अब कौन सा समास होगा, बहुत सारा कंफ्यूजन रहेगा दोस्तों इस प्रश्न पर, ठीक है। सन सत सदस्य में कौन सा समास होगा, अव्ययी भाव होगा, द्वंद्व समास होगा, द्विगु समास होगा, तत्पुरुष समास होगा। ऐसे शब्द है दोस्तों जो एक साथ बोलने में कठिनता होती है, उच्चारण करने में कठिनता होती है, यानी कि सन सतत सदस्य का आपका क्या हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा। ऐसे प्रश्न ज़्यादातर आपके तत्पुरुष समास होते हैं, ये भी आपका एक ट्रिक है दोस्तों। अगला यहाँ पे यह प्रश्न है सज्जन, सज्जन में कौन सा समास हो जाएगा, सभी लोग कमेंट के माध्यम से बताएं। सज्जन किसे बोलोगे भैया, सभी लोग जानते हैं ये सज्जन पुरुष हैं, मतलब उनका कर्म ऐसा होगा। क्या है, कोई भी सज्जन पुरुष का उसका कर्म ऐसा होता है, यानी कर्म अच्छा होगा तभी उसको हम सज्जन बोलते हैं कि ये सज्जन पुरुष है, साधारण पुरुष है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कर्मधारय समास हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर देखते हैं दोस्तों। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दीजिएगा और सभी फ्रेंड्स में शेयर भी कर दीजिएगा। लाइक भी करते जाएं, देखते हैं कितने आप लोगों को अच्छे प्रश्न लग रहे हैं और कितने आप लोगों को सही भी कर पा रहे हैं। अगला प्रश्न है महावीर। महावीर में कौन सा समास हो जाएगा? ठीक है, महावीर। अभी लोग बोलते हैं कि ये महावीर थे हमारे, ये महापुरुष थे, महावीर पुरुष थे, ऐसा बोलते हैं ना। किस लिए उनको बोलते हैं महावीर पुरुष, महावीर हैं, क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो कर्म के आधार पर उन्होंने ऐसा कर्म किया होगा जिससे उन्हें महावीर या महापुरुष, महावीर पुरुष के नाम से जानते हैं। जैसे शिवाजी, शिवाजी को क्या है, महावीर पुरुषों के नाम से जाने जाते हैं। तो वो आपके इसीलिए कर्म के आधार पर उन्होंने कोई कुछ ऐसा कर्म किया होगा, कुछ अच्छा कर्म किया होगा, कुछ वीरों के तरह कर्म किया होगा, इसलिए महावीर में कर्मधारय समास हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों। त्रिभुवनम, ठीक है, संस्कृत में त्रिभुवनम आ जाता है लेकिन हिंदी में आपका त्रिभुवन आता है। देखिए दोस्तों ये संस्कृत है और संस्कृत में भी साथ साथ आपका यह व्याकरण कंप्लीट होता है। संस्कृत में भी आपका समास करवाएंगे। त्रिभुवन, अब त्रिभुवन की बात आती है दोस्तों, त्रिभुवन में कौन सा समास हो जाएगा? यानी कि तीन भुवनों का समूह। क्या हो गया? तीन भुवनों या भवनों का समूह। भवन यानी क्या हो गया? मकान। तीन भवनों या भुवनों का समूह क्या कहलाएगा? यानी यहाँ पर आपका संख्यावाचक आ गया। अब संख्यावाचक में कौन सा समास होता है? बच्चा बच्चा जानता है भैया कि द्विगु समास होता है। ठीक है, द्वंद्व समास कहाँ होता है? जहाँ आपके दोनों पद प्रधान होते हैं। ठीक है, वहाँ आपका द्वंद्व समास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, आजन्म। आजन्म मतलब क्या होता है? जिसका जन्म ना हुआ। आजन्म, जिसका जन्म ना हुआ, आजन्म हुआ, यानी कि अव्ययीभाव समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अगला प्रश्न है त्रिशूल। अब त्रिशूल में कौन सा समास हो जाएगा? बहुत से बच्चे यहाँ पे क्या है, दिग लगाएंगे। बहुत से बच्चे यहाँ पे क्या है, बहुब्रीहि लगा के चले आएंगे। ठीक है, अब इन दोनों में कंफ्यूजन होता है, तो कंफ्यूजन हम क्लियर करते हैं। त्रिशूल में कौन सा समास हो जाएगा? ठीक है, यहाँ पर आप भी संख्यावाचक है तो द्विगु समास होगा। त्रिशूल में आपका द्विगु समास ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, इन सूचियों को सुमेलित करते हुए सही विकल्प का चयन कीजिए। देखिए ऐसे भी प्रश्न आपकी एग्जाम में आए हैं और आते हुए भी हैं। ठीक है, इनको आपको करना है और नीचे आपके ये चार ऑप्शन भी दिया गया है कि कौन सा आपके ऑप्शन सही है। ठीक है, ए आपका यहाँ पे कूट भाषा दिया है, कोड दिया गया है, ए सही है, बी सही है, सी सही है, डी सही है। तो कौन सा यहाँ पे कोड सही होगा ये आप लोगों को बताना है। ठीक है, तो चलिए हम आप लोगों को इसका राइट आंसर बता देते हैं। नवरत्न, यानी कि नवरत्नों का समूह, यानी कि संख्यावाचक आ गया तो द्विगु समास हो जाएगा ये आपका। ठीक है, दाल भात, दाल भात मतलब क्या हो गया, यहाँ पे दोनों पद प्रधान है तो आपका द्वंद्व समास हो जाएगा।
नील कमल, नील अर्थात नील कमल यानी कि नीला है कमल, अर्थात सभी लोग जानते हैं, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? कर्मधारय समास हो जाएगा। दसानन की बात कर जाए, दस है आनंद जिसके अर्थात रावण, यानी कि बहुव्रीहि समास हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग समझ गए होंगे ये सभी। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? फोर थ्री टू वन। अब देखिए कौन से भाषा में four four three two one दिया है, तो यहाँ पर देखेंगे ए ऑप्शन में दिया है फोर थ्री टू वन, यानी ए का फोर, बी का थ्री, सी का टू, डी का वन दिया है। तो ये सभी प्रश्न आपको उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहे होंगे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न स्क्रीन पर दिया हुआ गया है कि शोकाकुल। अब शोकाकुल में कौन सा समास होगा, हमें कमेंट करके माध्यम से बताएं जरूर दोस्तों। शोकाकुल में आपका कौन सा समास होगा, तो इसमें भी आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौमासा शब्द में समास होगा। अब यहाँ पे आ गया चौमासा, यानी कि कौन सा मासा भैया? चौमासा है। चौ मतलब क्या होता है? चार बोलते हैं, ठीक है, चौमासा बोल देते हैं। चौमासा चल रहा है यानी कि चौथा महीना चल रहा है, ठीक है, यानी संख्यावाचक आ गया शब्द आपका, द्विगु समास हो जाएगा। ठीक है, बहुत सारे ऐसे प्रश्न कर चुके हैं दोस्तों। अब आती बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, ऐसे प्रश्न जो आपके एग्जाम में आते हैं। प्रश्न है कि युधिष्ठिर, अब युधिष्ठिर में कौन सा समास हो जाएगा, समझने वाली बात है। युधिष्ठिर किसे बोला जाता है भैया? तो काफ़ी सारे बच्चे तत्पुरुष लगा के चले आ, आ जाते हैं या आपका कर्मधारय लगा के चले आ जाते हैं, जो कि आपका गलत है। युधिष्ठिर आपका क्या है? बहुव्रीहि समास में आएगा। किसमें आएगा? बहुव्रीहि समास में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, कवि श्रेष्ठ। अब यहाँ पे ऐसा प्रश्न आ गया दोस्तों कि कवि श्रेष्ठ में कौन सा समास होगा, चलिए सभी लोग बताइए। देखिए दोस्तों, ऐसे जो प्रश्न हम लेकर आए हैं, जैसे शब्द लेकर आते हैं, ये आपके गद्य पद से उठाकर आपके समास संधि पूछे जाते हैं ना, ऐसे भी आपकी तैयारी करवा रहे हैं दोस्तों कि आपके जो गद्य पद से आपके व्याकरण पूछे जाते हैं तो वहाँ से आपका कंठस्थ हो सके। तो कवि श्रेष्ठ में कौन सा हो जाएगा आपका? अधिकरण तत्पुरुष हो जाएगा। अधिकरण में पर, में पर होता है ना कवि श्रेष्ठ, तो सभी लोग जान जाएंगे कवि पर श्रेष्ठ, कवियों पर श्रेष्ठ या कवि पर श्रेष्ठ, तो में पर, अधिकरण में पर आपने पढ़ा होगा, ठीक है, पढ़ा होगा ना, बिल्कुल वही आपका हो जाएगा, अधिकरण तत्पुरुष समास हो जाएगा। अब यहाँ पे अगला प्रश्न दिया है, ये भी आपका यही प्रश्न है, सुमेलित करना। यहाँ पर विकल्प कोड दिया गया है, विद्यासागर, हरिशंकर, पंचपात्र, वीणापणि और नीचे कोड दे दिया गया, ठीक है। अब इस कोड में आपको बताना है कौन कौन सा सही है, कौन सा आपका है। तो यहाँ पर देखिए कौन हो जाएगा, ठीक है, सॉरी यहाँ पे ये नहीं होगा। विद्यासागर आपका क्या हो जाएगा? तत्पुरुष हो जाएगा। हरिशंकर में आपका क्या हो जाएगा? बहुब्रीहि समास हो जाएगा, ठीक है। और पंचपात्र में आपका क्या हो जाएगा? द्विगु समास होगा। और यह आपका, और बीणा पड़ी जो है इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन सही दिया हुआ है, यानी कि ए, ए का दूसरा होगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा विद्यासागर का। हरिशंकर आपका क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास होगा। और पंचपात्र आपका क्या हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। और वीणा पणी जो है आपका बहुव्रीहि समास में आ जाएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे, क्या समझ गए हैं भैया? विद्यासागर में कौन सा समास होगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। हरिशंकर में आपका क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। हरि और शंकर यहाँ पे दोनों पद प्रधान है, इसलिए आपका द्वंद्व समास में रखा गया है। पंचपात यानी पांच पत्रों का समूह यानी कि संख्यावाचक है तो द्विगु समास हो जाएगा। और वीणा पड़ी ये आपका बहुव्रीहि समास हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों। अगला प्रश्न स्क्रीन पर दिया गया है और बहुत ही प्यारा सा प्रश्न पूछा गया है कि धर्माधर्म। अब यहाँ लोग भी देखेंगे, देखिए आप लोगों क्या देख रहे हैं कि जो धर्माधर्म दिया है ये कैसा शब्द है। अब यहाँ पर देखेंगे आपका धर्मा भी आपका प्रधान है और ठीक है धर्म भी आपका प्रधान है, तो यहाँ पर दोनों पद आपके जब प्रधान होते हैं तो आपका द्वंद्व समास हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौराहा। ये आपका बच्चा बच्चा जान सकता है, सभी लोग कमेंट करेंगे चौराहा में क्या हो जाएगा भैया समास। यहाँ पे चौराहा में क्या समास होगा सभी लोग कमेंट के माध्यम से हमें बताएं। चौराहा चार राहों का समूह या चार सड़कों का समूह चौराहा यानी कि द्विगु समास। अगला प्रश्न आइए देश विदेश। देश विदेश दिया है तो बच्चा बच्चा बता सकता है देश भी आपका प्रधान है और विदेश भी आपका प्रधान शब्द है। जब दोनों पद प्रधान शब्द होते हैं तो आपका द्वंद्व समास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे देवालय। अब देवालय शब्द दे दिया गया तो कौन सा समास हो जाएगा? तो सभी लोग जानते हैं तत्पुरुष समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे बारंबार। बारंबार यानी कि क्या कह सकते हैं? बार बार, ठीक है, बारंबार यानी कि बार बार कह सकते हैं। तो आपका यह बारंबार में, ठीक है, हम यहाँ पे पूरा अर्थ सहित बता रहे हैं, बारंबार यानी कि बार बार होता है। तो इसमें समास बताना है दोस्तों, तो कमेंट के माध्यम से बताएं। तो इस पर जो आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा। अगला प्रश्न है चिड़ी मार। देखिए ये गद्य पद से रिलेटेड लिए गए प्रश्न है दोस्तों, गद्य पद से लिए गए प्रश्न है जो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं आपकी एग्जाम के दृष्टि से, और ये बहुत ही सिलेक्शन के लिए आपके बहुत ही भूमिका निभाएंगे ये प्रश्न दोस्तों। प्रश्न है चिड़ी मार। अब चिड़ी मार शब्द दिया गया, इसमें क्या आ जाएगा भैया? तो इसमें आंख बंद करके आपको तत्पुरुष समास में क्लिक करना है।
चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ दोस्तों। प्रश्न यह है नीलकंठ, ये भी आपके टीटी एग्जाम 2016 में पूछा गया प्रश्न है। तो नीलकंठ में कौन सा समास हो जाएगा? नीला है कंठ जिसका अर्थात शिव, सभी लोग जानते हैं। तो कैसे इस प्रकार के एग्जाम्पल जो होते हैं या उदाहरण या अर्थ निकालते हैं तो आपके बहुब्रीहि समास होता है, सभी लोग समझ रहे होंगे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सतसई, अब यहाँ पे कंफ्यूजन होता है सभी लोग, सतसई क्या है, सतसैया के क्या बहुत सारे बहुव्रीहि लगाते हैं या द्विगु समास, इन दोनों में कंफ्यूजन होता है। तो आज हम कंफ्यूजन क्लियर कर देंगे सतसई में क्या समास होगा। ठीक है, सात सही, ठीक है, सात सही, सात सहियों का समूह आपका सतसैया बोलते हैं। बिहारी की सतसैया सभी लोगों को जानते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बहुव्रीहि सभी लोग लगा लेते हैं, लेकिन जो इसका राइट आंसर आपका द्विगु समास होगा। ठीक है, एग्जाम में आए तो आपको द्विगु समास पे क्लिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे निडर। निडर में आप लोगों को बताना है दोस्तों, यह तीसवां प्रश्न है, ये भी आप लोगों को ध्यान देना है, जो हम आज की वीडियो में तीस प्रश्न बताने वाले थे और जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें भी आप लोगों को तीस प्रश्न बताया जाएगा। ठीक है, तो ये साठ प्रश्न रहेंगे, इनमें से आपका पूरा समास कंप्लीट हो जाएगा, जो भी जो भी प्रश्न आपके बनते हैं, जिस कैटेगरी से बनते हैं। तो निडर में कौन सा समास होगा, तो इसमें भी आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा। और ये आपके लिए होमवर्क के लिए दिया जा रहा है प्रश्न कि त्रिरत्न में कौन सा समास होगा, द्विगु होगा, कर्मधारय होगा, बहुव्रीहि समास होगा या द्वंद्व समास होगा। त्रिरत्न में कौन सा समास होगा, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट माध्यम से यहाँ पे बताना है और इसका आंसर हम नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बता देंगे। तो चलते हैं दोस्तों, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और परिवार के साथ सारी खुशियाँ बांटते रहिए। साथ ही साथ अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही साथ शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि मोदी जी कहते हैं सबका साथ सबका विकास, तो हमारा भी शिक्षा जगत का चैनल है तो हम भी कहते हैं भैया सबको शेयर करें। तो धन्यवाद, जय हिंद, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। सभी मित्रों को मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पर। जय हिंद साथियों, धन्यवाद।